और वहीं उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी पारा लगातार चढ़ता जा रहा है और सियासी दल एक दूसरे पर तीखे कटाक्ष करते हुए जनता को अपनी तरफ लुभाने में कोशिश कर रहे हैं। और इसी क्रम में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने एक बार फिर बीजेपी पर तीखा सियासी प्रहार किया। और वहीं अंबेडकर नगर के बसपा के दो दिग्गज नेता राम अचल राजभर और लालजी वर्मा ने Akhilesh Yadav की मौजूदगी में समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली है। और इस दौरान अखिलेश ने कहा कि इन दो नेताओं राम अचल राजभर, लालजी वर्मा के जुड़ने से इस इलाके में बीजेपी बचने वाली नहीं है। और उन्होंने कहा कि यहां उमड़ा जन सैलाब इतिहास लिखने का काम करेगा और इस बार चुनाव में पिछड़ों का इनकलाब होगा। और उन्होंने कहा कि इस रैली का असर सिर्फ अंबेडकर नगर ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश और देश में है। और Akhilesh Yadav ने यह भी कहा कि अभी कुछ दिन पहले मैंने कोशिश की थी कि भीमराव अंबेडकर और लोहिया की विचारधारा एक हो जाए, लेकिन उस कोशिश में हम लोग सफल नहीं हुए। और अब दूसरे दलों को छोड़कर सपा में लोग आ रहे और मैं बसपा से आए नेताओं से कहना चाहता हूं, जो सपना आपने देखा था उसे पूरा करने के लिए हम आपको सम्मान देंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी ने किसानों को धोखा देने का काम किया है, आय दुगनी करने की बात की थी लेकिन नहीं की। और किसान ये बात कभी नहीं भूलेगा कि गाड़ी से कुचला दिया और तीन इंजन की सरकार ने कुचला है और दिल्ली, लखनऊ और लखीमपुर में कुचला गया। और Akhilesh Yadav ने कहा कि भाजपा ने लाशें बहा दी, दुनिया में भारत को बदनाम करवा दिया और ये सरकार शिलान्यास और उद्घाटन करी और ये सारे काम सपा के शासनकाल में हुए और अब बीजेपी फीता काट रही है। और उन्होंने कहा कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन होने जा रहा है और ये भी सपा ने ही दिया है। और उन्होंने कहा कि जहां जो काम करना चाहिए मुख्यमंत्री वहां वो काम नहीं करते और ये ऐसे मुख्यमंत्री है जिन्हें लैपटॉप चलाना नहीं आता। और वहीं समाजवादी पार्टी के लोग लैपटॉप भी चला लेंगे और जरूरत पड़े तो बुलडोजर भी चला लेंगे। अखिलेश ने कहा कि आज सबसे ज्यादा कस्टोडियन डेथ यूपी में हो रही है और मानवाधिकार ने सबसे ज्यादा नोटिस उत्तर प्रदेश की सरकार को दिए हैं। और वहीं कानपुर में जीका वायरस का कहर बढ़ता जा रहा है और इस वायरस ने शहर में तांडव मचा रखा और कानपुर में जीका वायरस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और वहीं कोरोना संकट से निपटने के बाद इस वायरस ने सबसे ज्यादा टेंशन बढ़ाई है और जीका वायरस के कानपुर में कुल मिलाकर नवासी मामले सामने आ चुके हैं। और कानपुर शहर के chief medical officer doctor Nepal Singh ने बताया कि संदिग्ध लोगों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे, जिनमें 10 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। और इससे पहले शनिवार को कन्नौज में भी पहला जीका वायरस का केस सामने आया था और वहीं पीड़ित की उम्र 45 साल की बताई गई, जिसमें जीका वायरस होने की पुष्टि हुई थी। और ये शख्स कानपुर के शिवराजपुर स्थित कासमाऊ गांव में रुका था और उसका सैंपल 3 नवंबर को भेजा गया था, जिसमें उसकी जांच रिपोर्ट पॉजिटिव निकली। और जीका वायरस के लक्षणों की बात की जाए तो वैसे इसके लक्षण डेंगू जैसे ही होते हैं, जैसे बुखार आना और शरीर पर चकत्ते पड़ जाना और जोड़ों में दर्द होना। और जीका वायरस मच्छर के कारण फैलता है और ये वायरस एडिस एजिप्ट प्रजाति के मच्छर के काटने से होता है। और वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एडीजे मच्छर ज्यादातर दिन में काटते हैं और ये वही मच्छर हैं जो डेंगू, चिकनगुनिया फैलाता है। और अधिकतर लोगों के बीच जीका वायरस का संक्रमण कोई गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन ये गर्भवती महिलाओं के लिए और खासतौर से भ्रूण के लिए बेहद खतरनाक हो सकता है। और वहीं गौतम बुद्ध नगर जिले के बिसरख थाना क्षेत्र में 29 अक्टूबर की रात को हिस्ट्री शीटर मंजीत नागर की हुई हत्या के मामले में फरार चल रहे एक आरोपी को रविवार को पुलिस ने गिरफ्तार किया है और गिरफ्त में आए आरोपी के पास से एक लाइसेंसी पिस्तौल और घटना में इस्तेमाल कार जब्त की गई। और वहीं पुलिस उपायुक्त जॉन द्वितीय हरिश्चंद्र ने बताया कि रविवार को एक सूचना के आधार पर थाना बिसरख पुलिस ने खेड़ी भनौती गांव निवासी संजय टाइगर को गिरफ्तार किया और उन्होंने बताया कि पुलिस ने उसके पास से हत्या में प्रयुक्त लाइसेंसी पिस्तौल और एक टाटा हैरियर कार बरामद की है। और चंदर के मुताबिक पूछताछ के दौरान गिरफ्तार आरोपी ने पुलिस को बताया है कि वो मृतक मंजीत और यशपाल फौजी दोस्त थे और यशपाल फौजी ने मंजीत के कहने पर सेना से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ली और सेवानिवृत्ति के दौरान मिले रुपयों से तीनों ने मिलकर संपत्ति खरीदने बेचने का काम शुरू किया, लेकिन बाद में मंजीत ने कारोबार से होने वाले मुनाफे में से हिस्सा देने से मना कर दिया और इस बात को लेकर यशपाल और उसने अपने साथी कपिल पहलवान के साथ मिलकर मंजीत की हत्या की साजिश रची और 29 अक्टूबर को रात को घटना को अंजाम दिया गया और पुलिस पहले ही यशपाल को गिरफ्तार कर चुकी है। और वहीं उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए अब सब कुछ ही महीने रह गए और ऐसे में पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर हमला बोलने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा। और इसी कड़ी में राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav पर तंज कसा है और सीएम योगी ने कोरोना काल में लोगों की मदद न करने को लेकर अखिलेश पर निशाना साधते हुए कहा कि जब जनता को परेशानी हुई थी तो अखिलेश घर पर बैठकर Twitter Twitter खेल रहे थे और इन्होंने जनता की कोई मदद नहीं की। और इटावा में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम योगी ने कहा, जब आप पर कोई परेशानी आएगी तो सपा, कांग्रेस, बसपा कोई भी नहीं दिखाई देगा। और इनको आप लोगों ने पहले भी अवसर दिया है, लेकिन सब असफल रहे। और कोरोना काल में भी मैं आपके यहाँ व्यवस्था को मजबूत करने के लिए अपने सभी जनप्रतिनिधियों के साथ उपस्थित रहा और उस दौरान व्यवस्था देखने के लिए मैं दो दो बार यहाँ आया। और कोरोना के संकट काल में दूसरे दलों के लोग होम आइसोलेशन में थे और वहीं Akhilesh Yadav घर में दुबके हुए केवल Twitter पर ही खेलते रहे और उनसे कहना कि बबुआ Twitter ही वोट भी देगा। और अब समय आ गया है जब आप लोग उन्हें घर में ही दुबके रहने पर मजबूर कर दो। और सीएम योगी ने आगे कहा कि अपराधियों के संरक्षणदाता प्रदेश के विकास को बाधित करना चाहते हैं और अब वक्त आ गया है कि अपराधियों पर ही नहीं, अपराधियों के संरक्षणदाताओं पर कड़ी कार्रवाई करनी पड़ेगी, जिससे अपराध और अपराधियों पर अंकुश लगे। और पहले जनता का पैसा कब्रिस्तानों की चार दीवारियों पर खर्च किया जाता था, लेकिन अब वही पैसा जनता की भलाई, उनके विकास कार्यों पर खर्च हो रहा है। और पहले की सरकारें सरकारी योजना का लाभ परिवार तक सीमित रखती थी और माफिया मिलकर जनता का हक खा जाते थे। और अब मेरे लिए प्रदेश की 25 करोड़ जनता ही मेरा परिवार है।